नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Aatmnirbhar Online classes में। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं धार्मिक आंदोलन के सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। ठीक है, चलिए पहला नंबर क्वेश्चन देखते हैं आपका। जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए? इसका राइट आंसर हो जाएगा चौबीस। जैन परंपरा के अनुसार चौबीस जैन धर्म में तीर्थकर हुए थे। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका। क्या क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं आपका, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बौद्धों का। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, बौद्धों का त्रिपिटक धर्म ग्रंथ था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं आपका, बुद्ध ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर मृत्यु प्राप्त किया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कुशीनगर में, जो कि यूपी में पड़ता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये question number three. Question number four देखते हैं आपका, किस शासक ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? धर्मपाल ने। ठीक है, धर्मपाल ने बौद्धों के लिए विश्वविख्यात जो कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय है उसकी स्थापना की थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं आपका, किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगीति को संरक्षण प्रदान किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अशोक के द्वारा। अशोक के द्वारा तृतीय बौद्ध संगीति को संरक्षण प्रदान किया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं आपका, बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई थी? तो पिटकों की रचना किस भाषा में की गई है? तो पाली में। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, क्वेश्चन नंबर सेवन, किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अशोक के शासनकाल में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आपका एट देखते हैं, सांची क्यों विख्यात है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तो वहाँ पे सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है। ठीक है, इसीलिए वो विख्यात है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं आपका, महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? तो इसका राइट आंसर रहेगा जात्रिक। ठीक है, जांत्रिक क्षत्रिय गोत्र में उनका जन्म हुआ था। महावीर की माता कौन थी? तो इसका नाम आंसर क्या हो जाएगा? त्रिशला। त्रिशला जो थी वो महावीर की माता थी। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं आपका, गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किए जाने वाले अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? तो कौन थे? सुभद्र। ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं, प्राचीनतम विश्वविद्यालय कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये, तो सबसे सबको पता ही होगा ये, नालंदा जो है वो सबसे प्राचीनतम विश्वविद्यालय है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपका देखते हैं, किस भाषा में ज़्यादा प्रयोग बौद्धवाद के प्रचार के लिए किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पाली भाषा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं आपका, महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पावापुरी में, ठीक है, पावापुरी में महावीर की मृत्यु हुई थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं आपका, जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे? ठीक है, सबसे पहले तीर्थकर जैनियों के कौन थे? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऋषभदेव। ऋषभदेव जो थे वो जैनियों के पहले तीर्थकर थे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपका देखते हैं, मठ, मंदिर और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बौद्ध धर्म से। बौद्ध धर्म से ये सब संबंधित है, मठ, मंदिर और स्तूप, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपका देखते हैं, बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों में, दोनों के उपदेश किसके शासन में दिए गए थे, शासनकाल में दिए गए थे? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बिंबिसार, ठीक है, बिंबिसार के शासनकाल में इनका उपदेश दिया गया था। क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं आपका, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सारनाथ में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सारनाथ में गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं आपका, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? महाप्रजापति गौतमी, ठीक है, महाप्रजापति गौतमी जो थी वो बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं आपका, बुद्ध गया कहाँ स्थित है? तो ये सबको पता ही होगा, बिहार में बोध गया स्थित है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपका। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं, जातक किसका ग्रंथ है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बौद्ध का। बौद्ध का ग्रंथ है जातक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख ट्वेंटी टू देखते हैं आपका, सिद्धार्थ जो कि बुद्ध का नाम है, ठीक है, तो बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो गया में, गया में बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं, सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है, क्या कहलाता है? धर्मचक्र प्रवर्तन, ठीक है, धर्मचक्र प्रवर्तन उसको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, बौद्ध धर्म ने समाज के निम्न वर्गों पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाला। तो कौन कौन से प्रभाव, मतलब कि कौन कौन से वर्गों पर प्रभाव डाला था? तो महिला और शूद्र पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आपका देखते हैं, बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक था, प्रतीक है तो घोड़ा, ठीक है ना, घोड़ा जो है वो बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स आपका देखते हैं, गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वैशाली में। वैशाली में गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ का स्थापना की गई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आपका देखते हैं, सर्वप्रथम शून्यवाद, शून्यता का सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम क्या है, क्या नाम है उनका? तो नागार्जुन। नागार्जुन जो है वही इसका प्रतिपादन कर रहे थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं आपका, महावीर का मूल नाम है, ठीक है ना, महावीर का मूल नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्धमान। वर्धमान जो है वो महावीर का मूल नाम है।
ट्वेंटी नाइन नंबर देखते हैं आपका, किसे एशिया की रोशनी, द लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है? तो राइट आंसर, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? गौतम बुद्ध को। गौतम बुद्ध को एशिया की रोशनी कहा जाता है, द लाइट ऑफ एशिया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं आपका, दिलवाड़ा के जैन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चालुक्यों ने या फिर सोलंकियों ने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं आपका, नागार्जुन कौन थे? नागार्जुन कौन थे? तो बौद्ध दार्शनिक थे वो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं आपका, जैन परंपरा के अनुसार महावीर कौन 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 से तीर्थकर थे? तो चौबीसवें तीर्थकर थे जैन परंपरा के अनुसार, ठीक है, महावीर। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं आपका, जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है, किस पे है वो? तो ये लोग अहिंसा के पुजारी थे, ठीक है, तो अहिंसा इसका राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी फोर नंबर देखते हैं आपका, जियो और जीने दो किसने कहा था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? महावीर स्वामी ने कहा था जियो और जीने दो। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव आपका देखते हैं, तीर्थकरों के कर्म में अंतिम कौन था? ठीक है, तो अंतिम कौन थे? तो महावीर थे, वही अंतिम थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स आपका देखते हैं, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कैवल्य, ठीक है, कैवल्य जो है यही इसका शब्द है पूर्ण ज्ञान का। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखते हैं आपका, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कुंडग्राम में, ठीक है, कुंडग्राम में महावीर स्वामी का जन्म हुआ था। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखते हैं आपका, कनिष्क के शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कुंड कुंडल वन में, ठीक है, कुंडल वन में जो कि कश्मीर में है, वहीं पे इसकी स्थापना आयोजित किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं आपका, तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्र में, पाटलिपुत्र में तृतीय बौद्ध संगीति हुई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखते हैं आपका, अशोक के शासनकाल में बौद्ध संगीति किस नगर में आयोजित की गई थी? तो इसका भी राइट आंसर क्या हो जाएगा? पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र में अशोक के शासन में बौद्ध संगीति का आयोजित किया गया था, ठीक है ना, को आयोजित किया गया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखते हैं आपका, निम्नलिखित में से कौन सी बात बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में समान नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आत्मदमन। आत्मदमन जो है वो बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में समान नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू देखते हैं आपका, नेक्स्ट जो है आपका, निम्नलिखित में से किस नगर में प्रथम बौद्ध संगीति सभा का आयोजन किया गया था? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजगिरी में। राजगिरी में सबसे पहले बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री देखते हैं आपका, बुद्ध के जीवन की चार महत्वपूर्ण घटनाओं और उनसे संबंध चार स्थानों के नीचे उल्लेख है, ठीक है ना। यह दोनों स्तंभों एक और दो में अंकित है, ठीक है।
तो इनका सुमेलन करना मतलब कि मैच द फॉलोइंग है। तो इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो लुम्बिनी में। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में। ज्ञान प्राप्त कहाँ पे किए थे? तो बोध गया में, जो कि बिहार में है, ठीक है। प्रथम प्रवचन कहाँ दिए थे? तो सारनाथ में, ठीक है। और निधन कहाँ हुआ था इनका? निधन इनका कुशीनगर में हुआ था। ये इसका ऑप्शन के अकॉर्डिंग सी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर देखते हैं आपका। निम्नलिखित में से सबसे पूर्वकालीन जैन धर्म ग्रंथ कहलाता है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चौदह पूर्व, ठीक है। चौदह पूर्व जो है वो पूर्वकालीन जैन धर्म या फिर ग्रंथ कहलाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव देखते हैं आपका। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मक्कली गोसाल। मक्कली गोसाल जो थे वो आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स आपका देखते हैं, भागवत संप्रदाय के विकास में किसका योगदान अत्यधिक था? मतलब किसका योगदान जो था वो सबसे ज़्यादा था? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हिंद यूनानी का जो योगदान था वो सबसे ज़्यादा था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखते हैं, भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जमाली। जमाली जो थे वो भगवान महावीर के प्रथम शिष्य थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखते हैं आपका, त्रिरत्न सिद्धांत, सम्यक धारणा, सम्यक चरित्र, सम्यक ज्ञान जिस धर्म की महिमा है वह है, मतलब ये कौन से धर्म से रिलेटेड है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जैन धर्म से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन देखते हैं आपका, कथन एक क्या कह रहा है? कुशीनगर मल्ल गणराज्य की राजधानी थी, तो ये सही है। कथन आर जो है वो क्या कह रहा है? महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कुशीनगर में हुआ था, यानी कि मृत्यु उनकी कुशीनगर में हुई थी, तो ये भी सही है। तो लेकिन इन दोनों का कोई रिलेशन नहीं है आपस में, तो क्या हो जाएगा? ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की व्याख्या नहीं करता है, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखते हैं, निम्नांकित कथनों का विचार करें एवं चैत्य व विहार में क्या अंतर है इसे चुनें। तो चैत्य क्या था? चैत्य पूजा स्थल था, जबकि विहार क्या था? वो निवास स्थान था। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बच्चों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। अगले वीडियो में हम देखेंगे धार्मिक आंदोलन part two. Thank you so much for watching my videos.